हाय, मेरा नाम है श्रेयांश और कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ FlutterFlow के एक नए वीडियो में और ऑब्वियस से पार्ट टू में, क्योंकि हमारा जो FlutterFlow बेसिक का पार्ट वन है वो मैंने ऑलरेडी कुछ दिन पहले डाल दिया है। तो अगर आप इस वीडियो पे पहली बार आ रहे हो तो आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वो वाला जो वीडियो है उस पर ज़रूर जाके देखो, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं कि FlutterFlow कैसे यूज़ करते हैं, FlutterFlow की प्राइसिंग क्या है, आपको ऐप डेवलपमेंट करते समय स्ट्रैटेजी क्या रखनी है और कैसे डेवलप करना है, वो सारी चीज़ें उसमें मैंने बता के रखा है। तो आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखना, उसके बाद आप इस वीडियो को देख सकते हो, तो ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी आपको। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में जो आपका बेल आइकॉन है उसे ज़रूर दबाइए, क्योंकि जो भी हमारे पास वीडियोज़ अपलोड होती हैं वो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और हाँ, एक छोटी सी चीज़ कि अगर आपके पास कोई प्रोजेक्ट है तो वो आप लोग हमें दे सकते हो, हम प्रोजेक्ट डेवलप करते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पिछली वीडियो में मैंने आप लोग को ये जो ऊपर की चीज़ें हैं, जितने भी टूल्स हैं, मैंने वो बता दिया था। ठीक है, तो मैं अब आगे बढ़ता हूँ थोड़ा सा। अब आते हैं जो हमारा आपका जो हमारा जो लेफ्ट मेनू है, ये लेफ्ट साइड में जो भी चीज़ें दी हुई हैं उसका फंक्शन क्या है, उसका यूज़ क्या है और एक तरह से उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, उनको मैं थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। क्योंकि देखो, मैं बहुत ही ज़्यादा बेसिक से चल रहा हूँ कि जिसको FlutterFlow के बारे में कुछ नहीं आता है ना, वो भी ये चीज़ सीख पाए। ठीक है, अगर आप लोग पहले से FlutterFlow के बारे में जानते हो तो हो सकता है कि आप ये पार्ट स्किप कर दो। तो स्किप अगर करना भी है तो आप कर सकते हो, बट हो सकता है कि कहीं मैं कुछ नया चीज़ बता दूं तो आप लोग भी उसको थोड़ा सा देख सकते हो। ठीक है, बट जो भी नई चीज़ होगी मैं टाइम स्टैम्प में उसको रख दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका जो FlutterFlow जब आप ओपन करोगे, जब आपका डैशबोर्ड ओपन होगा ना, तो सबसे पहला चीज़ आपको ये दिखेगा। ठीक है, ये एक तरह से हमारा जो है विजेट पैलेट है। ठीक, विजेट पैलेट मतलब जहाँ पे कई सारे विजेट्स रखे हुए हैं। अब विजेट्स क्या होते हैं मैं थोड़ा सा उसके बारे में बता देता हूँ कि जो आपने ऐप में जो भी चीज़ें देखी होंगी, जैसे आपका इमेज हो गया, आपका टेक्स्ट हो गया, आपका कलर हो गया, कंटेनर हो गया, ठीक है, ये सारी जो होती हैं वो एलिमेंट्स होती हैं। ठीक, और फ्लटर में उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं विजेट। तो ये विजेट पैलेट है जहाँ पे आपका जो भी यूज्ड विजेट होते हैं, मतलब जितना भी विजेट इस्तेमाल होता है एक ऐप बनाने में, सारे विजेट्स यहाँ पे रखे हुए हैं। ठीक है, अब आप इसके अंदर कई सारी चीज़ें देखोगे, जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो यहाँ पे विजेट्स दिखाएगा और यहाँ पे आएगा components. Components वो चीज़ें होती हैं जो आप ऐप में बनाते हो, ठीक है, ऐप के अंदर बनाते हो कि उसको आप बार-बार यूज़ कर पाओ। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे कंटेनर बनाया, ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि यार कंटेनर तो हमारा हर जगह यूज़ हो रहा है, तो क्यों ना हम एक कस्टम कंपोनेंट बना दें, मतलब जो हमारा एक कंपोनेंट है वो बना दें और वही सेम कंटेनर हम लोग बार-बार यूज़ करें। जैसे मैं आपको आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि आपने नेम का एक कार्ड बनाया, ठीक है, नेम प्रोफाइल नाम से आपने एक कार्ड बनाया। जैसे मैं यहाँ पे अगर बनाना चाहूँ तो ये मैं कंटेनर रखता हूँ, ठीक है। अब मान लो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट रखा और यहाँ पे मैं एक इमेज रख देता हूँ, जस्ट एक एक सिंपल सा मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे इमेज रखी। अब मैं चाहता हूँ कि ये सेम चीज़ हर पेज में दिखे, ठीक है। तो हर पेज में दिखने के लिए हम लोग बार बार तो डिज़ाइन करेंगे नहीं, इसलिए हम लोग एक बार इसको क्या करेंगे, कंपोनेंट बना देंगे, ठीक है। इस कंटेनर को बना देंगे यहाँ से कंपोनेंट। अब ये क्या होगा, जैसे मैंने कंपोनेंट बना दिया, जैसे मान लो मैं इसको कर देता हूँ नेम, जो कंपोनेंट हमारा बन गया, ठीक है। अब मैं इसमें आऊँगा और इसको मैं पिकअप करूँगा और यहाँ पे रख दूँगा, ठीक है। इसे मान लो मैं इसको कट करता हूँ और यहाँ पे रख देता हूँ, दोबारा यहाँ पे रखना चाहूँ तो रख दूँगा, ठीक। अब अगर मैं किसी और पेज में जाऊँगा तो सेम हमारा जो कंपोनेंट होगा वो भी इसी तरह उसमें भी हम लोग रख सकते हैं। तो कंपोनेंट का सबसे अच्छा यूज़ होता है कि रीयूज़ कर सकते हो इस चीज़ को आप, ठीक है। मतलब आपको अगर एक ही डिज़ाइन बार बार बनानी है तो आप कंपोनेंट बना के उसे रीयूज़ कर सकते हो। इससे एक फ़ायदा और होता है कि आपका जो यूज़र एक्सपीरियंस होता है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। वो ऐसे कि जैसे देखो, आप बार बार अगर डिज़ाइन बना रहे हो हर पेज में जाके, मान लो आपके पास चार पेज है, राइट, और चार पेज में आपको नेम के साथ इमेज चाहिए कंटेनर के अंदर, ठीक है, तो आप चार जगह बनाओगे, जब आपका ऐप चलेगा तो वो चार जगह अलग-अलग करके लोड होगा, राइट। लेकिन अगर आप एक बार कस्टम कंपोनेंट बना दोगे, मैं कस्टम कंपोनेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पहले इसका नाम कस्टम कंपोनेंट था, ठीक है, अब कंपोनेंट हो गया है। तो एक तरह से देखो कस्टम कंपोनेंट लिखा भी है, अगर आप, चलो ठीक है, अगर आप कस्टम कंपोनेंट बना दोगे तो आपका क्या होगा कि एक ही बार बिल्ड होगा, ठीक। मतलब जब भी आपका ऐप रन करेगा वो एक बार बिल्ड होगा और वो हर पेज पे दिख जाएगा, ठीक है। अब आप खुद सोचो कि अगर कोई चीज़ आप दस बार कर रहे हो तो उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा कि आप अगर एक ही चीज़ को करके रख चुके हो और उसे दस जगह पे यूज़ कर रहे हो कि उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। ऑब्वियसली अगर आप एक, एक चीज़ बना के रखे हो, अगर उसे आप दस जगह यूज़ कर रहे हो तो वो ज़्यादा एफिशिएंट रहेगा और कम टाइम लगेगा बिल्ड होने में। और बिल्ड होने का मतलब आपका जो रैम होता है फ़ोन का, उस पर भी इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए मैं ज़्यादातर रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग कस्टम कंपोनेंट बनाने की कोशिश किया करो जब भी आप FlutterFlow पे कोई ऐप बनाया करो तो, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आता है templates. Templates मतलब होते हैं कि जो भी आपने templates बनाए होंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर, वो सारे templates यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। जैसे मान लो आपका टेम्पलेट बना दिया आपने, जैसे कि मान लो मैंने जो आपका नेम वाला बनाया था ना अभी रिसेंट में मैंने कंपोनेंट वाला, ठीक है, इसी को मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। जैसे मैं चलता हूँ बैक होम पेज पे और यहाँ पे मैं रख देता हूँ इसको। अगर मैं इसको चाहूँ सेव एज ए टेम्पलेट कर दूँ, ठीक है, can not create template for widget, okay कोई बात नहीं, हम लोग हटा सकते हैं इसको, ठीक है, कोई बात नहीं। तो हम लोग इसको कंपोनेंट, ओके एक बार मैं दिखाई देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आते हैं कंटेनर में, अगर हमें इसको टेम्पलेट बनाना है तो मैं यहाँ पे मान लो अगर छोटा सा इमेज रख दूँ, एक सर्कल इमेज ले लेते हैं यहाँ से, सर्कल इमेज, इसको उठा के यहाँ पे रखते हैं, ठीक है। अब मुझे मान लो इसको बनाना है टेम्पलेट, तो यहाँ पे आऊँगा कंटेनर पे, कंटेनर पे राइट क्लिक करूँगा, उसके बाद save as a template, template का नाम डाल दूंगा मैं, जैसे कि आपका हो गया ये नेम विद इमेज कर देता हूँ, ठीक है। अब आपने एक बार टेम्पलेट सेव कर लिया तो आप जब इस पर आओगे तो यहाँ पे जितने भी टेम्पलेट्स आपने सेव किए हैं सब आपको दिखा रहा है यहाँ पे। तो थोड़ा सा नीचे आते हैं, नेम विद इमेज का हमारा टेम्पलेट यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इसको मैं अगर drag-and-drop करूँ तो यहाँ पे हमारा वो चीज़ आ जाएगा। जैसे मैं इसको हटाता हूँ और इसको मैं drag-and-drop करता हूँ तो ये देखो आपका टेम्पलेट जो था वो आ गया है, ठीक है। अब इससे आपका फ़ायदा ये रहेगा कि आप अगर किसी भी प्रोजेक्ट में जाते हो, जैसे मान लो आपने प्रोजेक्ट बनाया है, 3 से 4 प्रोजेक्ट बना लिए हैं और आप चाहते हो कि टेम्पलेट हमारा जो यहाँ पे टेम्पलेट है, जो यहाँ पे थीम है, वो भी वो चीज़ वहाँ पे चली जाए, तो आप सीधे टेम्पलेट क्रिएट कर दो, वो हर प्रोजेक्ट में आपको अवेलेबल दिख जाएगा। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे बनाया था, कोई फूड डिलीवरी ऐप का था आई थिंक, ये बनाया था मैंने, तो ये यहाँ पे आ गया है, ठीक। अब हमको जब भी किसी प्रोजेक्ट में हमको अगर यूज़ करना है तो हम सीधे इसको पिकअप करके वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो समझ गए आपका templates क्या है यहाँ पे। उसके बाद आते हैं थीम विजेट्स। अब थीम विजेट्स में वो सारी चीज़ें आती हैं जो आप एक तरह थीम में यूज़ करते हो। जैसे आपका सेटिंग के अंदर आपका आता है थीम विजेट, ठीक है, ये थीम विजेट है। अगर मैं क्रिएट विजेट करता हूँ तो ये थोड़ा सा एडवांस लेवल है, मैं सोच रहा हूँ इसको बाद में बताऊँ, ठीक है। तो अभी तक यहाँ पे तक जान जाओ कि ये चीज़ें क्या करती हैं। और इसका मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूँ कि जितने भी आप विजेट्स बाय थीम, मतलब जो विजेट्स के थीम क्रिएट किए होंगे वो सारी चीज़ें यहाँ पे हमें दिखेंगी, ठीक। यहाँ तक समझ में आया। और अगर इस पेज पे क्लिक करते हो आप तो ये आपको तो दिखता है कि आपका जो कैनवास है वो दिख रहा है और साइड में प्रॉपर्टीज़ दिख रही हैं, राइट। देन आते हैं इस पे, ये जो है आपका एक तरह से विजेट ट्री है। विजेट ट्री का मतलब होता है कि एक तरह से हायरार्की बना दिया है। हायरार्की मतलब समझते हो ना आप लोग, जैसे कि आप एक नॉर्मल भाषा में समझो हायरार्की मतलब होता क्या है। जैसे आपके घर में आपके दादाजी सबसे ऊपर हैं, देन आपके पापा हैं, देन आप हो, उसके बाद आपके बेटे होंगे, राइट। तो वही हायरार्की इसमें भी होती है कि सबसे पहला जो होता है हमारा होम पेज होगा, ठीक है, जो मेन पेज होगा, बेस पेज जिसको बोलते हैं। उसके बाद आपका ऐप बार क्योंकि सबसे ऊपर है, उसके बाद आपका टेक्स्ट जो कि ऐप बार के अंदर है, ठीक है। अगर इसको आप क्लोज करोगे तो ये देखो ऐप के ऐप बार के अंदर। अगर मैं और कोई चीज़ रखता हूँ, जैसे कंटेनर रख दिया मान लो यहाँ पे मैं, ठीक है, तो ये देखो आप होम पेज के अंदर क्या आ गया, आपका कंटेनर आ गया, ठीक। अब यहाँ पे मैं थोड़े से, जैसे मैंने आपके दादाजी के और इन सब चीज़ों के बारे में समझाया है, वैसे मैं यहाँ पे समझाता हूँ। जैसे मान लो आपका ये जो होम पेज है वो दादाजी हैं, ठीक है। अब ये आपके पापा हैं, आपके पापा के बाद आप ये आप हो, ठीक। उसके बाद ये आपके पापा के मतलब भाई हैं, आई मीन चाचा हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे है। तो इस तरह से आप हायरार्की बना सकते हो, हायरार्की देख सकते हो। इससे फ़ायदा क्या होता है कि आपको, आपके पास मान लो कई सारे विजेट्स हैं। जैसे एक मैं थीम से इंपोर्ट करता हूँ अपने, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, <clears throat> थीम से नहीं सॉरी, मैं टेम्पलेट से इम्पोर्ट इम्पोर्ट करता हूँ।
जैसे कि मेरे पास ये है, ठीक है। अब अगर ये है, ये चीज़ रखा हुआ हूँ तो ये देखो आप, इससे क्या होगा कि हमें सब कुछ दिख रहा है कि कौन सी चीज़ किसमें है और कहाँ कहाँ पे है। मान लो हमको ये चूज़ करना है तो हम लोग सीधे यहाँ से भी चूज़ कर सकते हैं। ये देखो सर्कल इमेज हमारा ये रहा और एक सर्कल इमेज हमारा यहाँ पे रहेगा, जैसे ये हमारा सर्कल इमेज ये रहा, ठीक है, एक यहाँ पे आ गया। तो हम लोग यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि कौन सी चीज़ किसके अंदर रखी हुई है, ठीक है, किसके अंदर रखी हुई है, आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ तक समझ में आया है ना? अगर कोई इशू हो तो प्लीज़ टाइम स्टैम्प के साथ आप लोग उसे पिन कर देना, क्योंकि मैं उसको देख पाऊँ कि क्या इशू है और आप लोग को उसमें कहाँ पे नहीं समझ में आ रहा, तो मैं इसका थर्ड पार्ट होगा मैं उसमें भी आपको समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे क्या करना है हमें दिखाता हूँ आपको। आगे जो है हमारा ये है पेज सेलेक्टर। तो यहाँ पे जैसे आपको मैंने पहले दिखा दिया था कि पेज सेलेक्टर क्या होता है, कोई बात नहीं, यहाँ पे मैं फिर से बता देता हूँ एक बार कि जो आपका पेज सेलेक्टर होता है उसका मतलब होता है कि जितने भी आपने पेजेस बनाए हैं अपने ऐप के अंदर वो सारे यहाँ पे दिखेंगे आपको, ठीक है, चाहे वो आपका कंपोनेंट हो चाहे आपका पेज हो। अब यहाँ पे भी आपको कई सारे चूज़ करने का ऑप्शन होता है। जैसे आप मान लो अगर ये करते हो तो ये पेज और कंपोनेंट सब दिखाएगा। जो मैंने अभी को नेम वाला कंपोनेंट बनाया था वो यहाँ पे दिख रहा है हमें। उसके बाद अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो सिर्फ पेज दिखाएगा, ठीक है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ना, यहाँ पे आपको दिखेगा एक ग्रिड व्यू टाइप का, जिसमें आपको सभी पेजेस दिखाएंगे जो कि आपने ऐप में बनाया होगा, ठीक। और इस पे आते हैं, ये सिर्फ कंपोनेंट दिखाएगा आपको, जो भी आपने अपने ऐप के अंदर कंपोनेंट बनाए होंगे वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिख जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे आते हैं व्यू ऑल कंपोनेंट, वही सेम चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे साइड में क्या है कि आपका फोल्डर है, ठीक है। फोल्डर करता क्या है कि ये कई सारे पेजेस को आप इकट्ठा कर सकते हो। मान लो आपने तीन पेजेस बनाए हैं ऑथेंटिकेशन के। ऑथेंटिकेशन मतलब sign in, sign up, forget password और वेरीफाई पासवर्ड। इन सारी चीज़ों के आपने एक चार पांच पेजेस बना लिए। तो आप यहाँ पे एक ऑथ फोल्डर बना सकते हो। इससे क्या होगा कि आप जितने भी पेजेस होंगे उसको उसके अंदर रख दोगे तो पहचानने में आसान होगा कि कौन सा पेज किसके लिए बनाया हमने, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक? अगर अभी भी नहीं समझ में आ रहा तो आप प्लीज़ एक बार कमेंट कर देना टाइम स्टैम्प के साथ, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें आते हैं स्टोरी बोर्डिंग। स्टोरी बोर्ड मतलब होता है कि जैसे आप किसी पेज पे नेविगेट करके जा रहे हो तो यहाँ पे दिखा देगा कि ये जो पेज है वो किस पेज से कनेक्टेड है, ठीक है। जैसे मैं मान लो मैं यहाँ पे अगर एक पेज बना देता हूँ, यहाँ पे क्रिएट बैंक कर लेता हूँ टेस्ट नाम से, और इस पेज में नेविगेट करके जाता हूँ दूसरे पेज पे। जैसे इस पेज पे आ गया मैं नेविगेट करके, तो यहाँ पे देखोगे आप कि ये जो पेज टाइटल है वो कनेक्ट है किसके, इस वाले पेज से, जिससे कि आपको आसानी होगी ये देखने में कि यार कौन सा पेज कहाँ पे जा रहा है, ठीक है। नहीं तो अगर आप बहुत बड़ा एप्लीकेशन बनाओगे तो वहाँ पे आपको कन्फ्यूज़न होगा कि यार ये वाली चीज़ कहाँ पे जा रही है, या तो फिर ये पेज नेविगेट होके किस पेज पे जा रहा है। ये सब ये सारी जो चीज़ें होती हैं उसको समझने में आसानी होती है, ठीक है। तो ये जो आपका बिल्ड वाला पार्ट था वो सारा कंप्लीट हो गया। और जो आपका ये बिल्ड वाला पार्ट है ना, ये बेसिकली आपका डिज़ाइन करने के लिए कि किस तरह से आप डिज़ाइन करोगे, सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। उसके बाद आता है कनेक्ट करने का।
कनेक्ट मतलब होता है आपका जो बैकएंड का पार्ट होता है, ठीक है, जो आपका डाटा फेच करेगा या तो फिर आपको बैकएंड से कुछ चेंजेस कराना होगा, वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो इस पे आते हैं। अब आते हैं यहाँ पे जो हमारा कनेक्ट है इसके अंदर। तो सबसे पहला हमारा आता है फायर स्टोर। फायर स्टोर जैसा कि आपको पता होगा कि एक तरह से ये बैकएंड कनेक्शन है होता है आपके FlutterFlow के अंदर, जहाँ पे आप, आप अपना डाटाबेस मैनेज करते हो, ठीक है। फायरबेस पे मैं एडवांस लेवल में आऊँगा, लेकिन अभी बेसिक के लिए ये जो हमारा टैब है उसमें हम लोग फायर स्टोर डॉक्यूमेंट्स होते हैं या हमारे कलेक्शंस होते हैं उन सबको हम सेव करते हैं, ठीक है, जिससे कि हमारा जो ऐप का डाटा है वो दिख पाए या तो वो लोड हो पाए हमारे ऐप के अंदर। क्योंकि आपका जो ऐप होता है ना वो सेट ऑफ डाटाज होता है, मतलब डाटा कई सारे दिखते हैं हमारे उसमें, मतलब हमने यूआई बना दिया, अब उसके अंदर हम लोग को डाटा पास करना पड़ता है। तो जो डाटा पास करते हैं हम लोग वो चीज़ यहीं से आती है। अब इसमें भी आपको दो चीज़ मिलेगी। सबसे पहला आएगा आपका फायर स्टोर कलेक्शन का, जहाँ पे लिस्ट ऑफ कलेक्शंस रहेंगे, मतलब लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, या तो आप इस, इस तरह से कर सकते हो कि लिस्ट ऑफ फोल्डर्स रहेगा जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स रहेंगी और फाइल्स के अंदर हमारा डाटा रहेगा। तो अभी के लिए कुछ इस टाइप से समझो। अगर आप पूरा प्रोफेशनल में समझना चाहते हो तो यहाँ पे हमारे पास कलेक्शंस रहेंगे जिसके अंदर कई सारे डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके हम लोग फायर स्टोर सेटिंग्स को मैनेज कर सकते हैं। जैसे सेटिंग्स के अंदर आपका आता है फायर स्टोर सिक्योरिटी रूल्स और बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो मैं आपको बेसिक ख़त्म होने के बाद बताऊंगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं इसमें। और उसके बाद जैसे आप कलेक्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका आएगा ऐड न्यू कलेक्शन का। मान लो अगर आपको न्यू कलेक्शन बनाना है तो मैं यहाँ पे टेस्ट क्रिएट करके नया कलेक्शन बना सकता हूँ। वैसे अभी देखो हमारे पास कोई भी फायरबेस हमारा कनेक्टेड नहीं है तो हमको यहाँ पे ऐसा एरर दिखा रहा है, लेकिन जब भी हमारा फायरबेस कनेक्ट हो जाएगा तो जो हमारा एरर है वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, इसको डिलीट करते हैं। वैसे आपको मैं चीज़ थोड़ा सा और बता देता हूँ इसमें। जैसे आपने यहाँ पे कलेक्शन क्रिएट कर लिया, तो कलेक्शन क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे इसके अंदर हमें डाटा भी क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मान लो हम स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच करते हैं तो इसको हम लोग कर लेते हैं, मान लो हमको यहाँ पे नेम दिखाना है, ठीक है। तो ये आपका डाटा का फील्ड का नाम हो गया, उसके अंदर आप डाटा रखोगे वो आपका फ्रंट एंड और बैक एंड को कनेक्ट करने के बाद होता है। बस आपको यहाँ पे क्या करना होता है, यहाँ पे आपको स्कीमा डिफाइन करना होता है। स्कीमा मतलब होता है कि जैसे आपका डाटाबेस है उसमें डाटा का फील्ड होता है, मतलब डाटा लेबल होता है और डाटा होता है। तो यहाँ पे आप जो लेबल होता है वो दे रहे हो यहाँ पे, मतलब अगर मैं इस तरह से बताऊँ आपको कि जो डाटा लेबल होता है मतलब हर एक डाटा का एक नाम होता है। मतलब जैसे आपका नाम सेव है कहीं तो उसका एक फील्ड का नाम होगा ना, जैसे नेम में सेव होगा आपका नाम, रोल नंबर में आपका रोल नंबर सेव होगा, तो उसी टाइप का है ये, ठीक है। क्योंकि फायरबेस जो होता है ना वो आपका रो और कॉलम पे नहीं चलता। अगर आपने एसक्यूएल किया होगा तो आपको पता होगा कि इसमें हम लोग रो और कॉलम्स में देखते हैं। तो रो का नाम होता है, सॉरी कॉलम्स का नाम होता है। तो सेम कॉलम के नाम जैसे आपने देखा होगा एसक्यूएल में, वही चीज़ यहाँ पे है। बट जो आपका फायरबेस होता है वो एसक्यूएल नहीं होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे कहते हैं कि जो हमारा डाटा होता है उसका फील्ड का नाम होता है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा टाइप, कि जो आपका डाटा इसमें इंटर करोगे उसका टाइप क्या है। अब टाइप में मैंने कई सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके बताई हैं प्रीवियस वीडियोज़ में, तो आप उसे देख सकते हैं, या तो मैं फिर थोड़ा सा एक छोटा सा मतलब आपको समझा दूँ कि क्या क्या होता है इसमें। पहला डाटा टाइप जो है आपका वो है इंटीजर का। इंटीजर मतलब जीरो टू नाइन, ठीक है, मतलब आपका इसमें पॉइंट नहीं लगेगा, ठीक है, तो वो होता है इंटीजर। डबल आता है, डबल में आप पॉइंट यूज़ कर सकते हो, जैसे 1.1 हो गया, 1.3, 1.5 इस तरफ से। देन आता है आपका स्ट्रिंग। स्ट्रिंग वो चीज़ होती है जिसको आप डबल इन्वर्टेड कॉमा में रखते हो, ठीक है, मतलब जैसे आपका नाम हो गया, या आपका नाम के साथ साथ टेक्स्ट, टेक्स्ट जो आपका टेक्स्ट हो गया, मतलब नंबर, ऐसे समझो कि नाम के साथ साथ आपका नंबर हो गया, तो वो भी आप स्ट्रिंग में रखोगे, तो जो भी चीज़ आप स्ट्रिंग में रखोगे तो वो डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आएगी। जैसे मान लो मैं अगर यहाँ पे एक स्ट्रिंग लिख के दिखा देता हूँ आपको, जैसे कि मान लो आपका ये टेक्स्ट रखा हुआ है, अगर आप इसको स्ट्रिंग बनाते हो तो कुछ इस तरह से सेव होगा फाइल, ठीक। जैसे मैं हाई लिख देता हूँ तो ये चीज़ आपकी स्ट्रिंग हो गई। साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इसका मैं, यहाँ से मैं 50 के साइज़ करता हूँ तो ये जो आपकी चीज़ है वो स्ट्रिंग में हो गई है, ठीक है। मतलब जो आप डाटा बना रहे हो उसका जो टाइप है वो स्ट्रिंग है। या मैं फिर से लिख देता हूँ नेम मान लो। देन आते हैं बूलियन पे। बूलियन मतलब होता है ट्रू या फॉल्स, ठीक। मतलब जो भी डाटा आप इस पर इंटर करोगे वो सिर्फ ट्रू या फॉल्स हो सकता है, ठीक, उससे उसके अलावा कुछ नहीं होगा आपका। देन आएगा कलर्स। कलर्स में क्या होगा कि कलर कोड आप इसमें इंटर कर सकते हो इस डाटा टाइप के अंदर, ठीक है। उसके बाद आता है आपका इमेज पाथ। अगर आपको कुछ इमेज दिखाना है तो आप यहाँ पे इमेज पाथ दे सकते हो, ज़्यादातर वो यूआरएल होता है, जिससे कि आसानी होती है कि आइडेंटिफाई करने में कि जो आपने मतलब पाथ दिया है वो यूआरएल है या नहीं है, ठीक। अगर आपको कुछ वीडियोस के लिंक को सेव कराना है तो आप वीडियो पाथ यूज़ कर सकते हो, अगर ऑडियो का लिंक कराना है तो ऑडियो पाथ यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आता है कि आपको मेन चीज़ डॉक्यूमेंट रेफरेंस। डॉक्यूमेंट रेफरेंस मतलब होता है जो आप इस फील्ड के अंदर डाटा इंटर करोगे वो किस डॉक्यूमेंट का है। मान लो हमारे पास दो डॉक्यूमेंट हैं, जैसे हम लोग एक कलेक्शन दूसरा बना देते हैं यहाँ पे टेस्ट टू, ठीक है। अब मैं इसमें इंटर करता हूँ आपका मान लो जैसे नेम है और इसको मैं ले लेता हूँ डॉक्यूमेंट रेफरेंस। अब हमें यहाँ पे चूज़ करने का ऑप्शन दे देगा कि हमारा जो ये फील्ड है, ठीक है, जो इसके अंदर डाटा रखा जाएगा वो किस कलेक्शन का है या मतलब किस डॉक्यूमेंट का है, ठीक है। तो हम लोग मान लो डॉक्यूमेंट टू चूज़ कर लेते हैं, तो हमारा जो भी ये डाटा होगा वो आएगा कहाँ से, आपके डॉक्यूमेंट टू से, मतलब जो हमारा कलेक्शन टेस्ट ना, नाम से है, टेस्ट टू नाम से है, उससे आएगा, ठीक है।
उसके बाद आपका आता है डेट एंड टाइम, मतलब जो भी डाटा आप इसमें एंटर करोगे वो डेट एंड टाइम के फॉर्मेट में रहेगा। जैसे कि आपका 2 अप्रैल ऐसे हो सकता है, या तो फिर आपका टाइम हो सकता है जैसे बारह बज के तीन मिनट, बारह बज के चार मिनट, ठीक है। उसके बाद आता है आपका लैट और लैंग आता है। लैट लैंग मतलब होता है आपका एक तरह से कोऑर्डिनेट, मतलब आपका जो लोकेशन होता है करंट लोकेशन, वो उसके लैट लैंग लॉन्ग के अंदर आती है, ठीक है। मतलब अगर आप इसको चूज़ करोगे तो जो डाटा इसमें आप रखोगे वो डाटा हमेशा लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के फॉर्म में आएगी। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का मतलब होता है जो आपका करंट लोकेशन होता है, या तो फिर किसी भी एड्रेस का एक लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होता है जब भी आप मैप में देखोगे देखोगे, ठीक है। देन आता है आपका डाटा टाइप। डाटा टाइप थोड़ा सा एडवांस है, इसको मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसमें जो होता है वो एरे के फॉर्म में डाटा स्टोर होता है, ठीक है। आपको मैं बाद में बताऊंगा कि एरे क्या होता है, मैप क्या होता है, ठीक है। देन आता है आपका इनम। इनम भी एक नई फील्ड आई है जो कि एक थोड़ा सा एडवांस लेवल की है, तो इसको मैं डाटा टाइप और इनम जो है बाद में बताता हूँ, ठीक है। चलो अब यहाँ पे थोड़ा सा आप देखोगे कि यहाँ पे कई सारी चीज़ें दिख रही हैं आपको। यहाँ पे आपका टेस्ट नाम से कलेक्शन हो गया है, यहाँ पे मैनेज कंटेंट है। मान लो अगर आपने फायरबेस से कनेक्ट किया है आपका प्रोजेक्ट, तो अगर आपको मैनेज कंटेंट करना है तो ये आपको क्लिक करके ले जाएगा आपके कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम पे, जहाँ पे आप मैनुअली इंटर कर सकते हो डाटा, ठीक है। अगर मान लो आप टेस्टिंग मोड में हो तो आप मैनुअली इंटर करा सकते हो। देन यहाँ पे क्लिक करके आप कॉपी कर सकते हो इस कलेक्शन को, देन डुप्लीकेट कर सकते हो, उसके बाद डिलीट कर सकते हो, ठीक है। कॉपी मतलब आप अगर कॉपी करोगे तो यहाँ पे आके आप, सॉरी, यहाँ पे आई थिंक आप आके पेस्ट भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं टेस्ट डाल देता हूँ, तो ये टेस्ट 3 डालता हूँ, तो ये जो कलेक्शन होगा हमारा वो पेस्ट हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे देखोगे कि हमारा जो डाटा हमने क्रिएट किया, फील्ड का नाम जो भी हमने क्रिएट किया था, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई हैं। अगर आपको यहाँ पे क्लिक करना है तो ये डिलीट भी हो जाएगा। उसके नीचे देखोगे कि आप यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, टेस्ट करते हैं यहाँ पे, मान लो स्ट्रिंग रखते हैं और ये हमारा लिस्ट है। अगर आप इसको ऑन करते हो तो जो आपका ये टेस्ट नाम से फील्ड है, इसमें जो डाटा इंटर होगा वो लिस्ट के फॉर्म में इंटर होगा, ठीक है। अगर आप इसको नॉर्मल बंद रखते हो तो ये लिस्ट के फॉर्म में नहीं होगा। लिस्ट के फॉर्म में और नॉर्मल में क्या अंतर होता है, जैसे जो आपका डाटा है मान लो ये नॉर्मल में है, ठीक है। अगर आप इसमें एक डाटा और इंटर कराते हो, जैसे मान लो मैं लिखता हूँ बाय, तो ये आपका हो गया लिस्ट के फॉर्म में, मतलब एक ही डाटा के अंदर, मतलब एक ही फील्ड के अंदर कई सारे डाटा आ रहे हैं। मैं फिर से कन्फ्यूजन आप लोग आप लोग का क्लियर कर देता हूँ। फील्ड मतलब फील्ड का नाम, जो एक्चुअली क्या है FlutterFlow में थोड़ा सा जो आपका नेम नेमिंग का चीज़ है ना, जो नेम वाली चीज़ है, वो थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से, क्योंकि अगर वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से करते तो आपको सही से समझ में नहीं आता, इसलिए थोड़ा सा डिफरेंट रखा है। तो आप अभी ऐसे समझो, जो फील्ड नेम मतलब फील्ड का नाम, ठीक है, जिसके अंदर आपका फायरबेस के मतलब जिसके अंदर आपका फायरबेस में डाटा सेव होगा, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे फील्ड नेम दे देता हूँ नेम, तो ये आपका जो फील्ड का नाम है वो नेम आ गया। उसके बाद डाटा टाइप के अंदर आप डाटा टाइप चूज़ कर सकते हो। देन अगर आप इस लिस्ट करोगे तो लिस्ट के फॉर्म में आएगा और यहाँ पे क्लिक करके सेव कर दोगे, ठीक है। तो फील्ड नेम आपका हो गया नेम, डाटा टाइप हो गया लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, ठीक। तो अगर आप, मैं फ्यूचर में कभी बोल दूँ कि फील्ड नेम चेंज करना है तो आपको सिंपली समझ जाना है कि किसी कलेक्शन के अंदर मैं बोल रहा हूँ, मतलब नाम ऐसे अगर मैं बोलता हूँ कि जैसे आपका कलेक्शन जो है वो टेस्ट नाम का है, उसके अंदर जो फील्ड नेम है नेम नाम की, ठीक है, उसे आप चेंज कर दो, तो मतलब ये आपको सीधे ये चेंज करनी है, ठीक। यहाँ तक समझ में आया। उसके बाद आते हैं इस पर डाटा स्कीमा पे। मतलब एक तरह से डाटा स्कीमा जो है आपका वो इसमें लोकली सेव होता है। डाटा स्कीमा में आपको दो चीज़ मिलती है। सबसे पहला आता है डाटा टाइप। डाटा टाइप जो होता है वो मैप के फॉर्म में सेव करता है। मान लो जैसे देखो आपको यहाँ पे टेस्ट डाटा टाइप बनाता हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है कि आप यहाँ पे करते हो टेस्ट वन, या तो मैं फिर नेम लिख देता हूँ, ठीक है, name one, data type same जैसे आपका वहाँ पे था, स्ट्रिंग कर लेता हूँ, क्रिएट करता हूँ। अब दूसरा फील्ड ऐड करता हूँ, उसमें लिख देता हूँ मैं आपका रोल नंबर कर देता हूँ, डाटा टाइप आपका स्ट्रिंग कर देता हूँ, इसको क्रिएट कर देता हूँ। अब ये देखो इस डाटा टाइप के अंदर दो चीज़ अलग से आ गई, नेम और रोल नंबर, ठीक है। लेकिन जो आपका एक कलेक्शन है उसके अंदर सिर्फ एक चीज़ आ रही है, है ना। जैसे ये एक चीज़ आ गई, फिर इसके बाद मैं रोल नंबर लिखता हूँ तो ये दूसरी चीज़ आ गई, ठीक है। बट इसमें और इसमें अंतर ये होता है कि जैसे देखो आपका यहाँ सारी चीज़ें दो चीज़ें हैं, तो ये जो होगा ये चीज़ को जो आपका डाटा टाइप बनाए हो आप, उसे आप सेव कर सकते हो इसके अंदर भी। जैसे मान लो मैं यहाँ पे चूज़ करता हूँ और यहाँ पे डाटा टाइप में टेस्ट डाल देता हूँ, ठीक है, और इसलिए लिख लेता हूँ मैं डाटा, और इसको मैं सेव करता हूँ तो एक मैप के फॉर्म में बन जाएगा। मैप का फॉर्म का मतलब होता है अभी तक जैसे आपका फायरबेस होता है ना, उसमें नॉर्मली सेव कैसे होता है डाटा, मैं वो दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लो मैंने टेस्ट नाम से फील्ड का नाम बनाया, उसके बाद <clears throat> मैंने वहाँ अपना नाम डाल दिया, तो नॉर्मली में ऐसे सेव होता है जो आप फायर स्टोर कलेक्शन का यूज़ करके करते हो। मतलब अगर आप इसका यूज़ कर रहे हो, ठीक है, इस कलेक्शन का यूज़ करते हो तो डाटा आपका कुछ इस तरह से सेव होता है। लेकिन अगर आप डाटा टाइप का यूज़ करते हो तो कैसे सेव होता है, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे डाटा नाम का फील्ड वैल्यू फील्ड बनाया था, ठीक है। अब जो डाटा सेव होगा कुछ इस फॉर्म में सेव होगा, ठीक है। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ, ये रहा आपका डाटा। अब जो डाटा सेव हो रहा है वो आपका कुछ इस टाइप से होता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या डाला था, चलते हैं यहाँ पे चेक करते हैं, टेस्ट में नेम डाला था, ठीक है। तो ये जो नेम होगा आपका वो एक बन जाएगा आप एक तरह से आपका की, ठीक है, और ये कुछ इस तरह से सेव हो जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे रोल नंबर भी दिखा देता हूँ, ये आपका रोल नंबर था, ठीक। तो आपका जो डाटा टाइप में अगर यूज़ करते हो तो डाटा आपका कुछ इस तरह से सेव होता है, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक आपको? हो सकता है कि इससे अलग भी हो सकता है, वो आपका अपडेट के अकॉर्डिंग होता है। अगर हो सकता है कि फ्यूचर में FlutterFlow कुछ नया बना दे इसमें, बट अभी के लिए इसी तरह से है, ठीक है। और ये जो होता है आपका लिस्ट में होता है। अगर आप इसका लिस्ट करना चाहते हो लिस्ट कर सकते हो, नहीं तो आप ऐसे नॉर्मली छोड़ सकते हो, ठीक।
समझ में आया यहाँ तक डाटा टाइप और फायर स्टोर कलेक्शन में अंतर। अब दूसरे में आते हैं इनम। इनम क्रिएट करते हैं तो मान लो यहाँ पे मैं टेस्ट नाम से इनम क्रिएट कर देता हूँ और यहाँ पे वैल्यू ऐड कर देता हूँ। वैल्यू ऐड करता हूँ मतलब मान लो मैं श्रेयांश लिख देता हूँ, ठीक है। अब ये जो आपका इनम है ना, एक तरह से ये प्रोजेक्ट में हर जगह यूज़ भी होगा और साथ-साथ में इसकी भी जो वैल्यू होगी अगर आप एक बार सेट कर दिए तो सेट रहेगी। समझ में आया? जो आपने इनम यहाँ पे क्रिएट कर दिया हमेशा के लिए क्रिएटेड रहेगी पूरे प्रोजेक्ट के लिए, ठीक। ये मतलब एक तरह से ग्रुप ऑफ कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट और वेरिएबल में थोड़ा सा अंतर बता देता हूँ आप लोगों को कि जो आपका कांस्टेंट होता है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती, लेकिन जो आपका वेरिएबल होता है उसकी वैल्यू चेंज होती है, ठीक। तो जो आपका इनम होता है वो ग्रुप ऑफ कांस्टेंट होता है जिसकी वैल्यू, वैल्यू जो होगी वो थ्रू आउट प्रोजेक्ट जो है सेम रहेगी, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं। वैसे अभी आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा यहाँ पे क्लिक करता हूँ add a new data type. New data type का नाम डालता हूँ यहाँ पे। मान लो अगर मैं यहाँ पे टेस्ट टू डालता हूँ तो ये देखो आपको यहाँ पे टेस्ट टू आ गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इनम क्रिएट करूँगा तो टेस्ट नाम से, टेस्ट वन नाम से देखो आपका इनम आ गया दूसरा वाला, ठीक है। वैसे सेम चीज़ यहाँ पे भी कॉपी डाटा टाइप कर सकते हो, डिलीट, डुप्लीकेट डाटा टाइप कर सकते हो और डिलीट कर सकते हो इसको। देन यहाँ पे आते हैं ऐड फील्ड में। मान लो यहाँ पे मैंने टेस्ट डाला, डाटा टाइप जैसे मैं आपको बताया था कि इसमें आप चूज़ कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको इसको लिस्ट में दिखाना है तो यहाँ पे आप लिस्ट को ऑन कर सकते हो, ठीक है। देन आते हैं नीचे, यहाँ पे जो आपका है ऐप वैल्यूज़। ऐप वैल्यूज़ क्या होती हैं कि ये जो वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है, जो इस मतलब इसके अंदर आप जो देख रहे हो, ये क्या करता है कि आपके फ़ोन के कैचे में डाटा को सेव कर देता है कि जिससे आपका जो ऐप है अगर वो रिलोड होता है तो जो ये वैल्यू है वो अपने आप रिलोड होके सेव मतलब दिख जाए हमें। इसका फ़ायदा इसलिए मतलब इसका फ़ायदा ये होता है कि जैसे मान लो आप कभी म्यूज़िक प्लेयर बना रहे हो, ठीक है, और जब म्यूज़िक प्लेयर बना रहे हो तो उसमें जो आपका म्यूज़िक लोड होगा वो आप लोकल कैचे में सेव कर लो, जिससे कि बार-बार आपको सर्वर से लोड ना करना पड़े म्यूज़िक। जिससे एक फ़ायदा और होगा कि बार-बार बफर नहीं होगा। बफर मतलब यूज़र मान लो अगर वन मिनट तक सुन लिया और वन मिनट तक ही लोड हुआ है आपका म्यूज़िक तो आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। इसलिए हम लोग पहले जो म्यूज़िक आता है वो अपने कैचे में सेव कर लेते हैं, फिर उस कैचे से यूज़र को वो म्यूज़िक सुनाते हैं, ठीक है। समझ में आया? तो आप इसको क्रिएट भी कर सकते हो। तो क्रिएट करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको ऐप स्टेट का नाम डालना है, जैसे टेस्ट हो गया, ठीक। उसके बाद आपको टाइप डालना है, जो मैंने आपको टाइप बताया वो सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। अगर इसको आपको लिस्ट में दिखाना तो लिस्ट कर सकते हो ऑन, और परसिस्टेंट कर सकते हो। परसिस्टेंट का मतलब होता है कि अगर आपका फ़ोन रीस्टार्ट होता है, ठीक है, सॉरी फ़ोन नहीं, मतलब आपका जो अगर ऐप है तो अगर वो रीस्टार्ट होता है तो ये जो डाटा है वो सेव रहनी चाहिए या नहीं रहनी चाहिए।
जो नॉर्मली होता है वो ये है कि जो आपका डाटा होता है, जब भी आप ऐप को बंद कर देते हो, मतलब जो मिनिमाइज से अगर आप हटा देते हो ऐप को, तो ये डाटा होता है जो कैचे होता है वो हट जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको ऑन करके रखोगे तो आपका जो कैचे होगा वो सेव रहेगा, वो हटेगा नहीं, ठीक। और अगर इसको आप ऑन कर देते हो तो आपके जो ऐप होता है उसके अंदर, मतलब ऐप अगर आपका रूटेड है या फ़ोन रूटेड है अगर, तो उसके अंदर भी ये चीज़ फील्ड का नाम नहीं दिखाएगा, मतलब कैचे का कोई भी ऑब्जेक्ट आपको नहीं दिखेगा वहाँ पे, ठीक है। तो कैचे का ज़्यादातर हम लोग इस्तेमाल करते हैं शॉर्ट चीज़ें रखने के लिए, जैसे आपका ऑथेंटिकेशन टोकन हो गया, अगर आप अपने साइट से सेव कराना चाहते हो, या तो थोड़ा सा आप लोकल साइट अगर ऐप बनाना चाहते हो कि मान लो नेट का ज़रूरत ना पड़े जिसमें, उनके लिए आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक। मान लो अगर आपका नेट नहीं चल रहा है, अगर आप चाहते हो कि यूज़र पहले से बुकिंग करके रखे और जैसे ही नेट ऑन हो वो चीज़ हमारा सर्वर पे अपलोड हो जाए, तो आप कैचे में सेव करा दो। उसके बाद जैसे ही नेट ऑन होता है, कैचे में सेव्ड चीज़ को आप सीधे सर्वर पे अपलोड करा दो। तो कैचे हम लोग वहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं सही से, ठीक है। समझ में आ रहा है यहाँ तक? अगर नहीं समझ में आ रहा हो तो आप प्लीज़ कमेंट कर देना टाइम स्टैम्प के साथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कांस्टेंट। जैसे मैंने आपको बताया कि कांस्टेंट एक बार अगर आप बना दिए तो ये बना रहेगा और हमेशा के लिए थ्रू आउट प्रोजेक्ट आप इसका इस्तेमाल कर पाओगे। तो ऐड कांस्टेंट करते हैं, मान लो टेस्ट नाम से फिर बना देता हूँ, क्रिएट कर लेता हूँ और यहाँ पे ले लेता हूँ नेम। तो अब पूरे प्रोजेक्ट में ये जो कांस्टेंट है ना वो सेव रहेगा, वो आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा देखोगे कि यहाँ पे एक बटन बनी हुई एडिट करने की, अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो जो आपका कांस्टेंट का नाम होता है बस उसे ही चेंज कर पाओगे आप, ठीक है। और यहाँ से आप ऐड कर पाओगे। यहाँ पे अगर आपको सर्च करना है तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा सा आते हैं नीचे, आते हैं हमारे एपीआई कॉल पे। एपीआई कॉल का एक तरह से मतलब होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग interface होता है, जिससे कि दो या दो से ज़्यादा एप्लीकेशंस आपस में बात करते हैं। क्योंकि जो आपका एप्लीकेशन होता है वो तो एक इंसान तो है नहीं कि आपका वो जा किसी और से बात करेगा, ठीक है। तो आपस में डाटा शेयर करने के लिए हम लोग एपीआई बनाते हैं और यहाँ पे आप एपीआई कॉल्स इंटीग्रेट कर सकते हो। एपीआई कॉल इंटीग्रेट करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आपके ऐप में एक्स्ट्रा फीचर आ जाते हैं, थर्ड पार्टी features भी आ जाते हैं, ठीक है। मतलब अब आपका ऐप जो होगा वो लिमिटेशन नहीं होगा उसमें कि आप बस इतनी चीज़ें कर सकते हो, लेकिन जैसे ही आप एपीआई इंटीग्रेट करोगे आपका जो लिमिटेशन होता है वो एक्सीड हो जाता है, मतलब सॉरी लिमिटेशन जो होता है वो घट जाता है और आपकी जो कैपेबिलिटी होती है वो बढ़ जाती है। मतलब एक तरह से अगर आप अपने ऐप में एपीआई यूज़ करते हो तो आपकी जो ऐप की परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस नहीं कह सकते, मतलब ऐप का जो रीच है या तो फिर आप ऐप की कैपेबिलिटी को बढ़ा सकते हो, ठीक है। जिससे कि आप थर्ड पार्टी यूज़ यूज़र्स को डाल सकते हो इसमें। थर्ड पार्टी यूज़र मतलब थर्ड पार्टी कोई एप्लीकेशंस हो गया, थर्ड पार्टी कोई सर्विस हो गई, उससे भी आप अपने ऐप में इंटीग्रेट कर सकते हो। अब इसमें कैसे काम करना है, इसको मैंने एपीआई कॉल का एक पर्टिकुलर वीडियो बना के रखा हुआ है, ठीक है। या तो मैं फिर से कभी कोई पार्टिकुलर वीडियो बना, बना दूंगा इसके लिए, क्योंकि एपीआई भी जो आपका है वो एडवांस लेवल का है। तो इसे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हम लोग बेसिक में हैं अभी। यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट एसेट है। प्रोजेक्ट एसेट मतलब जितने भी मीडिया फाइल्स या तो आपका टेक्स्ट फाइल जितने भी यूज़ हुए होंगे सब यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, ठीक। देन आते हैं टीम एसेट। टीम एसेट में वो सारी चीज़ें हैं जो आपके टीम मेंबर ने ऐड करके रखा होगा। प्रोजेक्ट एसेट ऐड करने के लिए आप सीधे यहाँ पे क्लिक करके प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट का जो एसेट होता है उसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे, उसके बाद आपको इमेज चूज़ करना है, फिर यहाँ पे अपलोड कर देना है। समझ में आया? जैसे आपने अपलोड कर दिया तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन, अगर आप इसको सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे डिलीट का ऑल अगर करना चाहते हो तो यहाँ पे आप, यहाँ पे आप इसको कर सकते हो, ठीक। उसके बाद नीचे आते हैं, अगर आपको कुछ कस्टम कोड डालना है अपने ऐप के अंदर तो उसको आप यहाँ पे इसका यूज़ करके आप कस्टम कोड कर सकते हो, ठीक है। करना क्या होता है, यहाँ पे सीधे आपको क्लिक करोगे, कस्टम फंक्शन में आओगे और यहाँ पे फंक्शन का नाम डालोगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सेव फंक्शन कर लोगे आप, मतलब आपका जो कस्टम फंक्शन था वो क्रिएट हो गया। और सेम चीज़ हमारा होता है आपके विजेट के लिए भी, कस्टम एक्शन के लिए भी। उसके बाद कस्टम फाइल में आपका एक मेन डॉट डार्ट फाइल है, ये आपकी सबसे मेन फाइल होती है। इसमें होता क्या है कि जैसे आपका ऐप लोड होता है वैसे ही सारी चीज़ इसमें जो होती हैं वो रन करने लगती हैं, ठीक है। मतलब एक तरह से आप ऐसे समझो कि जो आपका ऐप जब लोड होता है तो सबसे पहली फाइल यही रन होती है। तो मान लो अगर आपके इसके अंदर कोई एक्शन लगाना है तो आप यहाँ पे लगा सकते हो, जो कि आपके ऐप लोड होते ही वो परफॉर्म होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। पैकेज डॉट जेसन क्लाउड फंक्शन होता है, ये थोड़ा बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल का है तो इसको मैं आपको कभी बाद में बताऊंगा। बस थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ इसका कि जो आपका क्लाउड फंक्शन होता है वो एक गूगल क्लाउड का एक फीचर है जहाँ पे आप सर्वर साइड चीज़ों को रन कर सकते हो, ठीक है। मतलब वो आपके ऐप पे नहीं रहेगी बल्कि वो एक सर्वर पे रहेगी जहाँ से आप उन चीज़ों को रन करके अपने ऐप के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। देन आता है आपका ऑटोमेटेड टेस्टिंग। ये ऑटोमेटेड टेस्टिंग का थोड़ा सा नया फीचर आया हुआ जो कि एडवांस लेवल का है। आप चाहो तो इसको ऑन कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको ऑन करना है तो यहाँ पे क्रिएट न्यू टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मान लो टेस्ट लिख देते हैं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन कुछ भी लिख देंगे, जैसे टेस्ट कर लेते हैं। प्री कंडीशन हमें चूज़ करनी होगी। कंडीशन क्या है, अगर यूज़र लॉग्ड इन है या तो लॉग्ड आउट है या तो ईमेल पासवर्ड से टेस्ट करना है तो ऐसे कर सकते हो आप। या तो एंट्री पेज आपको चूज़ करानी है यहाँ पे तो होम पेज पे है। स्टेप करना है, interact with widget, action type, tap, selection method, select from UI builder, मान लो इस पर करना है आपको, कंफर्म करते हैं, यहाँ पे करते हैं ऐड टेस्ट, ठीक है। ये टेस्ट हमारा ऐड हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मूव टेस्ट भी कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं जो कि मैं आपको फ्यूचर में आने वाली वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से आपको टेस्टिंग का यूज़ करना है। जैसे मान लो आपने यहाँ पे टेस्टिंग बना दिया, अब यहाँ पे अगर आप होम पेज में आओगे ठीक है। होम पेज में यहाँ पे आके वैल्यू या की से ले सकते हो आप, या तो मैं फिर से नई चीज़ देखता हूँ कोई, चलो कोई बात नहीं, इसको मैं आपको कभी किसी और वीडियो में बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे हम आएंगे तो हमको हमारे पास मिलेगा थीम सेटिंग, मतलब जो आपका ऐप का जो थीम है उसे आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो, ठीक है। जैसे पहले में आता है हमारा कलर्स, कलर्स में वो सारे कलर्स हैं जो कि हमारे थीम में यूज़ हो रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देखो कि लाइट मोड में इस्तेमाल इतने सारे कलर्स हो रहे हैं या डार्क मोड में कितने ये सारे कलर्स इस्तेमाल हो रहे हैं, ठीक है। अगर आपको एक्सप्लोर प्रोजेक्ट कलर पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कई सारे कलर्स मिल जाएंगे। एक्सप्लोर पे क्लिक करके आपको जैसा भी कलर चूज़ करना है जो प्री बिल्ट हैं वो यहाँ पे दिख जाएंगे आपको, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ, ये देखो सारे कलर्स जो हैं हमारे वो दिख गए, ठीक। अगर आप इंपोर्ट फ्रॉम कलर्स करना चाहते हो तो ये एक कलर्स नाम की वेबसाइट है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। किस तरह से क्रिएट करना है मैं वो दिखा देता हूँ आपको। जैसे मान लो यहाँ पे आ गए, ठीक, मैं इसका आपको लिंक दे दूँगा, आप इसका कलर यूज़ कर सकते हो। जैसे मान लो मैं कलर्स पे आता हूँ, ठीक है, एक्सप्लोर ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग प्लेट्स कर लेता हूँ। यहाँ पे मान लो मुझे ये चीज़ दिखना है और मैं इसको ओपन प्लेट कर लेता हूँ, पैलेट जो होता है हमारा, वो ये आपका कलर है, ठीक है। वैसे या तो मैं कोई और कलर चूज़ कर लेता हूँ, जैसे ये रहा, ये काफ़ी अच्छा दिखता है। तो इसको हम लोग देखते हैं एक बार थोड़ा सा, इसको हम लोग नीचे आते हैं, ओपन पैलेट कर लेते हैं यहाँ से। उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, इसको एक्सपोर्ट करेंगे। वैसे हमारा साइनिंग नहीं हो सकता कि एक्सपोर्ट ना हो, बट मैं चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास नीचे आ जाएगा कोड, कोड को हम लोग कर सकते हैं यहाँ से कॉपी, या तो फिर हम लोग एक काम करते हैं, नीचे आते हैं, नीचे आते हैं, ये एक्सएमएल में है, ये नहीं चाहिए हमें, हमें सीएसएस नहीं चाहिए होगा, हमें चाहिए होगा इसका, वैसे हमें कोड ही चाहिए होगा। देखता हूँ यहाँ पे क्या मांग रहा है, ठीक है। कोड चाहिए तो मैं इसे कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आ जाता हूँ, इसको कर लेता हूँ यहाँ तक सेव, सॉरी कॉपी कर लेता हूँ, इसको कर लेता हूँ पेस्ट और इंपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। एरर फिर पार्सिंग, ओके कोई बात नहीं, हम लोग एक काम करते हैं ज़रा, यहाँ पे आई थिंक कलर इस तरह से नहीं पास करना है हमें। सीएसएस पे क्लिक करते हैं, सीएसएस भी ऐसे नहीं होता है हमारे पास, सीएसएस नहीं होगा। हो सकता है मैं लॉगिन नहीं किया हूँ, इस वजह से थोड़ा सा इशू आ रहा होगा, ठीक है। अगर हम लॉगिन करके कर देंगे तो हमारा जो इशू होगा वो ही रिजॉल्व हो जाएगा यहाँ से, ठीक। यहाँ पे आपका एक वीडियो बना के दिया भी हुआ है किस तरह से आपको करना है इसे। ओके, एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, कोड पे आना है, ठीक है। और कोड पे जाने के बाद हमें क्या चूज़ करना है, ऑब्जेक्ट। ओके कोई बात नहीं, हम लोग इसमें आते हैं, एक्सपोर्ट पे आते हैं, कोड पे आते हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे दिखा रहा है नीचे ऑब्जेक्ट नाम से। ओके सॉरी, ये रहा हमारे पास मिल गया। कॉपी करते हैं, यहाँ पे आएंगे, पेस्ट करेंगे और इंपोर्ट कर देंगे, ठीक है। तो जो हमारा कलर्स था वो सारे यहाँ पे इंपोर्ट हो चुके हैं, ठीक है। अब आते हैं एक्सट्रैक्ट फ्रॉम इमेज। अगर आपको इमेज से कलर एक्सट्रैक्ट करना है तो आप यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। जैसे मान लो मैं कोई इमेज चूज़ कर लेता हूँ, जैसे आपका ये वाला इमेज है और चूज़ करता हूँ इसको।
अब जो भी आपका कलर होगा इस इमेज का वो सारी चीज़ हमारे पास यहाँ पे आ गई है। एक्सटेंड एंड कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हमारा जो कलर्स होगा जितने भी हमने इमेज से एक्सट्रैक्ट किए थे वो सारी चीज़ यहाँ पे दिख जाएंगी, ठीक है। अगर आप यहाँ पे डन करोगे यहाँ पे सेव हो जाएगा वो चीज़। क्लोज़ करते हैं, यस करता हूँ। क्लोज़ करने के बाद उसके बाद आपका आता है जनरेट विद एआई। अगर आप चाहते हो कि आपका कलर एआई से जनरेट हो तो वो यहाँ पे कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ create a simple and clean colour for food app, ठीक है। ये क्रिएट कर रहा है, थोड़ा सा टाइम लेगा ये। ये देखो आपका जो कलर था वो यहाँ पे उसने क्रिएट कर दिया है, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ पे सेव चेंजेस कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पे किसको कैंसिल कर सकते हो, ठीक। तो यहाँ पे आपको यहाँ तक समझ में आया। उसके बाद अगर आपको कलर चूज़ भी करना है तो आप यहाँ पे कस्टम कलर अपना ऐड भी कर सकते हो। जैसे मैं मान लो मैं ऐड कलर पे क्लिक करता हूँ तो हमारा एक कस्टम कलर ऐड हो गया। और यहाँ पे चूज़ करके आप कलर्स भी देख सकते हो। ये आपका कलर पैलेट है जहाँ पे आपको कलर चूज़ करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे आपको यहाँ पे ड्रैग करोगे तो जो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। उसके बाद अगर आप इसको इधर करोगे तो ट्रांसपेरेंसी के लिए होता है। जैसे मान लो आपका यहाँ पे फुल मतलब जो आपका ट्रांसपेरेंट नहीं है यहाँ पे, अगर आप जैसे यहाँ पे आ जाओगे ये आपका ट्रांसपेरेंट होता चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका आता है यहाँ पे नीचे में रिसेंट कलर। रिसेंट कलर मतलब अभी जो रिसेंट में आपने कलर्स यूज़ किए हैं वो है ये, ठीक है। देन यहाँ पे आपका आरजीबी लिखा हुआ है। अगर आपको आरजीबी पता होता है हो क्या होता है तो यहाँ पे आप इसको सीधे डाल सकते हो। जैसे मान लो मेरा जो कलर कोड था, अगर मैं इसको कॉपी यहाँ पे आ जाऊँ, हेक्स में लिखूंगा, मुझे क्या क्या चाहिए होगा आरजीबी, तो यहाँ पे मैं क्लिक कॉपी करता हूँ तो ये देखो आपका आरजीबी सारा चीज़ दिखा दिया। यहाँ पे पेस्ट करूँगा तो नहीं दिखाएगा क्योंकि हमको यहाँ पे हेक्स कोड में है ये। तो हेक्स को मैं कर लेता हूँ कॉपी, कॉपी के बाद यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। ये देखो आपका जो कलर है वो आ गया, यूज़ कलर करते हैं, ठीक है। ऊपर का जो सेम कलर है और जो आपका यहाँ पे जो आरजीबी दिखा रहा है ना वो ये चीज़ है आरजीबी ए, ए होता है जो आपका ट्रांसपेरेंसी के लिए होता है, ठीक। यहाँ तक समझ में आया। उसके बाद नीचे आओगे आप, यहाँ पे देखोगे अगर आपको डार्क मोड आपको बंद करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके डार्क मोड बंद कर सकते हो, ठीक है। अब नीचे आते हैं टाइपोग्राफी एंड आइकॉन्स पे। टाइपोग्राफी मतलब जो भी आपके टेक्स्ट यूज़ हो रहे हैं आपके ऐप के अंदर, उसे किस तरह से आपको दिखाना है यूज़र को, वो चीज़ आप यहाँ पे सारी चीज़ों को सेट कर सकते हो। यहाँ पे आप कई सारी चीज़ें कर सकते हो, जैसे आपका स्टाइल नेम दिखा रहा है, मतलब किस तरह से आपका टेक्स्ट दिखेगा। यहाँ से आपका फॉन्ट साइज चूज़ कर सकते हो, जो कि सभी ऐप मतलब जो आपका पूरा ऐप है, ठीक है, उसके लिए चेंज हो जाएगा। लेटर स्पेसिंग करना है तो आप यहाँ पे लेटर स्पेस कर सकते हो। मतलब एक तरह से ऐसा है कि आप यहाँ से सारा चीज़ चेंज कर दोगे तो आपको टाइपोग्राफी में बार बार जाके टेक्स्ट का हाइट, टेक्स्ट का विड्थ, टेक्स्ट का लाइन हाइट, ये सारी चीज़ चेंज नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। और इससे क्या होता है कि जो आपका ऐप होता है वो जल्दी जल्दी डेवलप होता है। मतलब मान आपको मान, मतलब एक तरह से ऐसे है कि हर चीज़ चेंज नहीं करनी है, बस एक जगह से आप सारी चीज़ चेंज कर दो, वहाँ पे आपका जो लाइव चल रहा है उसमें सारी चीज़ चेंज हो जाएगी, मतलब लाइव डिज़ाइन में। आई मीन इटैलिक करना है तो आप इसको इटैलिक कर सकते हो। फॉन्ट वेट कैसा रखना है, नॉर्मल, मीडियम, बोल्ड, सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई हैं। कलर रख सकते हो, ठीक है, कलर आपको रखना है तो यहाँ पे कलर चूज़ कर सकते हो इसका। देन आता है आपका फॉन्ट फैमिली। ये फॉन्ट फैमिली का पिकर है जहाँ पे आप पिक कर सकते हो कि कैसे फॉन्ट रखने हैं और फॉन्ट का फैमिली क्या होगा। जैसे आपका गूगल फॉन्ट यहाँ पे जो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे कस्टम फॉन्ट ऐड करना चाहते हो तो कस्टम फॉन्ट आप अपना यहाँ पे ऐड कर सकते हो, या तो अगर आपको थीम का फॉन्ट यूज़ करना है जो कि यहाँ से इस थीम से आ रहा है उसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। मान लो मैं यहाँ पे गूगल फॉन्ट कर लेता हूँ, ये कर लूँगा रॉबटो का, ठीक है। रॉबटो में ये चीज़ आपकी आ जाएगी। उसी टाइप से अपना यहाँ पे कलर भी चूज़ कर सकते हो, इटैलिक कर सकते हो, फॉन्ट साइज चूज़ करना है वो सारी चीज़ कर सकते हो। देन आता है आपका कस्टम फॉन्ट। कस्टम फॉन्ट अगर आप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप कस्टम फॉन्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। अगर यहाँ पे आओगे आप, यहाँ पे आपको फॉन्ट ऐड करना है तो एक काम करते हैं, हम लोग फॉन्ट चूज़ कर लेते हैं, फ्लटर फॉन्ट में आते हैं, ठीक है। यूज़ कस्टम फॉन्ट में आते हैं, देखते हैं कोई वेबसाइट हमारे पास मिल जाए यहाँ से फॉन्ट के लिए स्पेशली। फ्लटर फॉन्ट फॉन्ट देखते हैं, फ्लटर आइकॉन नाम से है ये, तो आपका शायद आइकॉन है, ये फॉन्ट नहीं है, ठीक है। हमें फॉन्ट चाहिए होगा तो फॉन्ट में आते हैं हम लोग, यहाँ पे फॉन्ट लिखता हूँ, ठीक है। गूगल फॉन्ट में आते हैं, देखते हैं यहाँ से अगर हमें मिल जाए तो। चलो जैसे मान लो हमें कुछ फॉन्ट चूज़ करते हैं, जैसे ये आपका है, गेट फॉन्ट में क्लिक करते हैं, डाउनलोड ऑल करते हैं, यहाँ से टैग वन में आते हैं, देखते हैं क्या चीज़ मिला हमारे पास। यहाँ पे डॉट जिप फाइल है, इसको हम लोग ओपन करते हैं यहाँ से, ठीक। इसमें आते हैं, ये आपका डॉट टी टी एफ मिल गया, ठीक है। मैं ऐड फॉन्ट में आऊँगा, उसके बाद अपलोड फाइल्स में जाऊँगा, अपलोड फाइल्स में जाने के बाद डाउनलोड्स में आऊँगा, टैग वन, ये हमारा टैग वन नाम से डॉट टी टी एफ फाइल आ गई है फॉन्ट की। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टैग, अपलोड हो रहा है, और इसको मैं कर लेता हूँ ऐड फॉन्ट, ठीक है। तो हमारा जो फॉन्ट है यहाँ पे वो ऐड हो गया। चाहो तो आप यहाँ पे इसको एडिट भी कर सकते हो, जैसे आपको मीडियम रखना है तो आप मीडियम कर लोगे। और अगर मैं इसमें आ जाऊँ, कस्टम फॉन्ट में आता हूँ, ये चूज़ करता हूँ, तो ये देखो आपका आ गया है। लेकिन यहाँ पे आपको दिखाएगा नहीं क्योंकि आपको जो ये फॉन्ट है ये बाहर का फॉन्ट है, ठीक। वैसे आपको कस्टम आइकॉन अगर अपलोड करना है तो आप यहाँ पे कस्टम आइकॉन भी अपलोड कर सकते हो। जैसे कि मान लो मैं इसमें आता हूँ, फ्लटर आइकॉन, ठीक है, फ्लटर आइकॉन में आते हैं यहाँ पे। उसके बाद मान लो हमें कुछ आइकॉन्स चूज़ करना है, जैसे यहाँ पे मैं हार्ट पे आता हूँ, ठीक। अगर हम चाहो तो यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन सेटिंग में क्लिक करके क्या करना है हमें, जैसे आपका यहाँ पे देखोगे डायरेक्ट जो फॉन्ट आइकॉन होगा वो आपका अपने आप यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो आपका Flutter my app icon dot dart नाम से आ गया है। तो यहाँ पे आते हैं अपलोड फाइल पे आते हैं, यहाँ पे बैक आएंगे डाउनलोड में, फ्लटर आइकॉन आ गया, फॉन्ट में ये आते हैं डॉट टी टी एफ। वैसे ये आपका कस्टम आइकॉन है, राइट, ये आपका फॉन्ट नहीं है। वैसे अपलोड, हाँ इसमें आते हैं, इसमें डाउनलोड में आएंगे, ये रहा, ये डाट फाइल हो गई, ओपन करते हैं इसको, ये देखो आपका आइकॉन आ गया है। ऐड आइकॉन कर लेते हैं तो आपका जो कस्टम आइकॉन होगा वो यहाँ से ऐड हो जाएगा, ठीक। उसके बाद आते हैं डिज़ाइन सिस्टम पे। डिज़ाइन सिस्टम में आपका सारा डिज़ाइन है जो कि आप एक ऐप में यूज़ करोगे, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे फिग्मा इंपोर्ट करना है तो आप फिग्मा इंपोर्ट कर सकते हो, जो कि मैं किसी दिन किसी एडवांस वीडियो में जाके बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। और यहाँ पे आप अपनी डिज़ाइन लाइब्रेरी भी क्रिएट, लाइब्रेरी भी क्रिएट कर सकते हो, जिसका यूज़ आप हर प्रोजेक्ट में कर सकते हो, राइट। मतलब मान लो अगर आप पाँच छः प्रोजेक्ट बना रहे हो और डिज़ाइन सेम रखना है तो आप यहाँ से डिज़ाइन लाइब्रेरी इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर क्लिक करके जो भी आपकी डिज़ाइन लाइब्रेरी है उसका यूज़ कर सकते हो आप। डिज़ाइन लाइब्रेरी अगर आपको क्रिएट करनी है तो टेस्ट नाम से डिज़ाइन लाइब्रेरी क्रिएट कर लो। अब जो भी चीज़ आप इसमें डिज़ाइन करोगे ना वो हमारे प्रोजेक्ट में चली आएगी, ठीक है। जैसे मान लो हमने ये डिज़ाइन किया था तो ये हमारे प्रोजेक्ट में आ जाएगी। जैसे मैं कंटेनर रख लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ, बैक आता हूँ मैं प्रोजेक्ट पे अपने, ठीक। इसमें अगर हम डिज़ाइन लाइब्रेरी यूज़ करते हैं, डिज़ाइन सिस्टम में आते हैं ज़रा, ये टेस्ट में डिज़ाइन लाइब्रेरी यूज़ करते हैं, ठीक है। The theme now comes directly from the design system and is only readable, ठीक। मतलब ये रीडेबल है और जो डिज़ाइन लाइब्रेरी आ रही है अब इसमें आप डिज़ाइंस को चेंज नहीं कर सकते, राइट। तो मतलब अगर आपको डिज़ाइन सिस्टम यूज़ करना है अपने ऐप थ्रू आउट ऐप में तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। रिमूव कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। देन नीचे आप, आपका आता है ब्रेक पॉइंट। ब्रेक पॉइंट मतलब होता है एक जो डिवाइस होता है उसकी साइज़ क्या है, मतलब मैक्स आप विड्थ क्या है, मैक्स विड्थ क्या है उसकी। जैसे यहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें मिल रही होंगी मोबाइल का, जैसे फोर सेवेंटी नाइन आपकी ब्रेक पॉइंट है, विड्थ है, टैबलेट की सिक्स सेवन सिक्स सेवन है, लैंडस्केप टैबलेट की नाइन नाइन वन है और डेस्कटॉप की इनफाइनाइट है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जब भी आप कोई ऐप बनाओगे उसमें रेस्पॉन्सिवनेस डाल सकते हो आप, ठीक है। अगर आपका फ़ोन जो आपका स्क्रीन है आई मीन वो छोटा हो रहा है तो फ़ोन के साइज़ में आ जाएगा जो भी आप ऐप बना रहे हो। अगर स्क्रीन थोड़ा सा बड़ा हो रहा है फोर सेवेंटी नाइन और सेवन सिक्सटी सेवन के बीच में आ रहा है तो टैबलेट के साइज़ में आ जाएगा, ठीक।
तो इस तरह से क्या होता है कि हमारा रिस्पॉन्सिवनेस आ जाता है ऐप के अंदर। देन आते हैं लोडिंग इंडिकेटर। लोडिंग इंडिकेटर मतलब होता है जब भी आपका ऐप लोड करता है तो ये थोड़ा सा दिखाता है ना सर्कल टाइप का लोडिंग का आइकॉन, वो चीज़ है यहाँ पे। आप यहाँ पे कई सारी चीज़ें को चूज़ भी कर सकते हो, जैसे आवर ग्लास कर सकते हो आप यहाँ पे, उसके बाद रिंग में कर सकते हो इसको, मतलब जो भी आपको अपने हिसाब से करना होगा आप यहाँ पे उसे कर सकते हो, ठीक है। देन आपको अगर कलर देना है इसका तो कलर दे सकते हो यहाँ से, और डिस्प्ले साइज में डायमीटर दिखाना है तो आप डायमीटर भी चूज़ कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे मैं करता हूँ थ्री थाउजेंड ज़्यादा हो गया, थ्री हंड्रेड कर दूँगा, कुछ इतना बड़ा दिखेगा हमें, ठीक। नीचे आते हैं स्क्रॉल बार, स्क्रॉल बार थीम, जो आपका स्क्रॉल बार दिख रहा है इसका थीम क्या रखना है। थंब कलर मान लो अगर मैं कर देता हूँ रेड, तो ये रेड आपको दिखना चाहिए। थंब कलर मतलब अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो ये रेड कलर का दिखेगा, राइट। इसको मैं दो करता हूँ, अगर मैं थिकनेस थोड़ा सा इसको हटा दूँ और इस पर आ जाऊँ, बॉर्डर रेडियस इसका चेंज कर लेते हैं। बॉर्डर रेडियस मतलब ये साइड में आपको कोने में दिख रहा है ना, ये थोड़ा सा चेंज हुआ है, वो चीज़ है। मिनिमम थंब लेंथ थर्टी सेवन कर लेता हूँ। मैक्सिमम एक्सिस साइज हो जाएगा आपका ये, क्रॉस एक्सिस मार्जिन कितना रखना है, ठीक है। ऑलवेज थंब विजुअल, अगर मैं इसको ऑलवेज थंब विजुअल कर लेता हूँ, ये देखो आपका, तो मैं इसको अगर होवर करूँगा ना, ये देखो आपका, जैसे ये थंब विजुअल मतलब ये अब हमेशा दिखता रहेगा। अगर आप इसको बंद कर दोगे तो ये हाइड हो जाएगा जब तक आप स्क्रॉल नहीं ऑन करते। मतलब एक तरह से आपका ऐसा है कि अगर आप स्क्रॉल कर रहे हो तो आप थंब मतलब जो आपका स्क्रॉल बार है उसको दिखाओ, नहीं तो मत दिखाओ आप, ठीक है। इसे मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, ठीक है, ये हो गया आपका। अगर ट्रैक को दिखाना है कि जिस पे स्क्रॉल हो रहा है वो चीज़ आप यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हो। अगर और इंटरेक्टिव बनाना है तो आप इंटरेक्टिव भी कर सकते हो। जैसे मान लो मैं इसको थंब होवर कलर रखता हूँ, ये वाला देखो चेंज हुआ ना, मतलब जब मैं होवर कर रहा हूँ तो इसका कलर चेंज हो जा रहा है। अगर मैं ड्रैग करूँ तो कलर चेंज करना है, ये देखो ड्रैग करते समय कलर इसका चेंज हो जाएगा। बट यहाँ पे ब्लू इसलिए दिखा रहा है कि आई थिंक ये सपोर्ट नहीं कर रहा होगा। फेडरल हाउस का कलर करता हूँ, या तो फिर मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा ये कलर करता हूँ, ये देखो आपका कलर चेंज हो रहा है जब ड्रैग हो रहा है तो, राइट। तो इस चीज़ को आप कर सकते हो। देन आता है आपका पुल टू रिफ्रेश स्टाइल, मतलब जो आप किसी लिस्ट में जब किसी चीज़ को पुल करके नीचे लेके आते हो तो ये आपका थोड़ा सा रिफ्रेश वाला आइकॉन दिखाता है ना, वो चीज़ है यहाँ पे। उसका आप कलर भी चूज़ कर सकते हो, जैसे आपको यहाँ पे रेड करना है तो रेड आ जाएगा। बैकग्राउंड कलर आपको कैसा रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे रख सकते हो। स्ट्रोक स्ट्रोक का विड्थ रख सकते हो कि क्या जो आपका बीच में जो लोडिंग इंडिकेटर दिखा रहा है ना उसको आप विड्थ दे सकते हो, ठीक है। देन आते हैं मटेरियल थीम। मटेरियल थीम क्या है ना कि आपका एक गूगल का लेगेसी थीम है, मतलब एक तरह से जो गूगल का ऑफिशियल थीम होता है मटेरियल थीम, राइट। अगर आप इसको ऑन कर दोगे तो जो आपका ऐप है ना उसके अंदर मटेरियल थीम आ जाएगी, जिससे कि आपका जो ऐप है वो एक तरह से नेटिव लगेगी। मतलब नेटिव का मतलब होता है जैसे देखो जो आपका फ्लटर है ना ये हाइब्रिड कोड है, इसका कोड आप आईओएस में भी चला सकते हो, एंड्रॉयड में भी चला सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ पे मटेरियल थीम का यूज़ करते हो तो जो नेटिव का लुक आता है ना वो चीज़ आ जाएगा यहाँ पे।
ठीक है। उसके बाद आते हैं आपका थीम विजिट में। अब थीम विजिट जो मैंने आपको पहले बताया था कि ये थोड़ा सा एडवांस लेवल का है, तो मैं इसको किसी दिन बाद में बताऊंगा, बट थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। यहाँ पे आप थीम्स क्रिएट कर सकते हो विजिट का। मान लो हमें एक टेक्स्ट को, टेक्स्ट जो आपका यहाँ पे है उसे हमें रेड दिखाना है, ठीक है, और एक टेक्स्ट को हमें ब्लू दिखाना है, एक टेक्स्ट को हमें वाइट दिखाना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे उसका थीम चूज़ कर सकते हो, थीम बना सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पे क्रिएट विजिट करता हूँ और मैं टेक्स्ट का थीम बनाता हूँ, यहाँ पे ले लेता हूँ टेक्स्ट थीम और क्रिएट करता हूँ इसको मैं। तो जो आपका ये थीम होगा, आप इस टेक्स्ट को, टेक्स्ट का कलर प्रॉपर्टीज़ दे सकते हो यहाँ से। जो प्रॉपर्टीज़ होगी ना, वो मैं आपको किसी और दिन मतलब एक एडवांस वीडियो में बता दूंगा, बट अभी तक इतना समझो कि इसमें आप, आप थीम डिज़ाइन कर सकते हो उसका। और थीम कैसे चूज़ करना है, यहाँ पे आप आके थीम दे सकते हो ऐप का, सॉरी ऐप कर रहा हूँ मतलब उस विजेट का, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सेटिंग्स। सेटिंग्स किसी दिन और किसी और वीडियो में बताऊंगा आप लोग के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Have a nice day.